आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो कोई कहानी या किस्सा नहीं बल्कि हकीकत है जो उस देश की सच्ची घटना है जिसे कभी सोने की चिड़िया कहा जाता था, लेकिन ब्रिटिश सरकार सारा सोना भारत से लुट कर ले गए। लेकिन अभी भी भारत के कई हिस्सों में प्राचीन समय के लोगों के द्वारा गड़ा हुआ बहुत सा धन है जिसे वो चोरी हो जाने के डर से जमीन में गाड़ देते थे और उनकी मौत के बाद वो सोना चांदी बस धरती के गर्भ में ही रह जाता है। ऐसा ही एक घटना आजकल यूपी के उन्नाव जिले के डंडिया खेड़ा गाँव में हो रही है, जहाँ के एक साधु शोभन सरकार को वहाँ के राजा राम बख्श की आत्मा ने उनको जमीन में गड़ा एक हजार टन सोने का रहस्य बताया, जो आज के सोने के रेट के हिसाब से इसकी कीमत आंखें तो उनतीस खरब रुपये के लगभग बैठती है। कौन थे राजा राम बख्श? कहाँ से आया सोना? कैसे मौत हुई राजा की? आइए इन सारे पहलुओं पर प्रकाश डाले। इतिहासकार चंद्रकांत तिवारी के अनुसार क्रांतिकारी शूरवीर राजा ने सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए थे। वह कौन थे और कब से वह इस किले में रह रहे थे ये किसी को स्पष्ट मालूम नहीं है। यहाँ के इतिहासकारों की माने तो 2 जून अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में दिलेश्वर मंदिर में छिपे बारह अंग्रेज को जिंदा जला दिया था। इसमें जनरल डीलाफॉस भी मौजूद थे। कहा जाता है कि राजा चंडिका देवी के बहुत बड़े भक्त थे। वह रोजाना सुबह मां चंडिका का दर्शन करने के बाद ही सिंहासन पर बैठते थे। लोगों के अनुसार राजा राव राम बख्श सिंह पूजा करने के बाद अपने गले में एक गेंदे के फूल की माला जरूर पहनते थे। यही वजह है कि जब अंग्रेजों ने उनको अंग्रेजों को जिंदा जलाने की सजा के रूप में फांसी की सजा सुनाई गई और उनको फांसी पर लटकाई गई तो उन्हें कुछ नहीं हुआ। इस तरह तीन बार उनको फांसी दी गई मगर राजा को कुछ नहीं हुआ। तब राजा राव राम बख्श सिंह ने अपने गले में पड़े फूल की माला को उतार कर फेंका और गंगा से अपनी आगोश में लेने की प्रार्थना की। उसके बाद जब अंग्रेजों ने उनको फांसी पर लटकाया तब उनके प्राण शरीर से निकला था। धौंडिया खेड़ा के बुजुर्गों का कहना है कि यह खजाना बड़ा तिलिस्मी है। अठारह तारीख से सोने की खोज शुरू करने वाली एएसआई की स्टडी भी इस बात की तस्दीक करती है कि खजाने को हासिल करना बहुत टेढ़ा काम है। अध्ययन के अनुसार धौंडिया खेड़ा के प्रतापी राजा राम बख्श के जिस किले में सोने का खजाना दबा होने की बात कही है उस किले को तिलक चंडी राजपूत ने सत्रहवीं शताब्दी के दौरान बनाया था। ओमजी तर्क देते हैं कि भले ही राजा को फांसी हुए 150 साल से अधिक हो चुके हों, लेकिन पाँच साल पहले तक गांव के बच्चों तक ने राजा साहब को सफ़ेद घोड़े पर चार पांच सैनिकों के साथ मंदिर आते और किले की रक्षा करते देखा है। ग्राम प्रधान अजयपाल सिंह भी हाँ में हाँ मिलाते हुए कहते हैं कि उस इलाके में घोड़े की छाप और मंदिर में किसी के रोज पूजा करने के निशान अब भी दिखते हैं। हालांकि ख्वाबों के खजानों का ये दावा अब भी विशेषज्ञों को हैरत में डाले है। ऐसा माना जाता है कि ताल्लुकदार ने पहले खजाना दबाया और फिर किले का निर्माण किया। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने वाली कई रियासतों के राजाओं ने राजा राम बख्श के किले को सुरक्षित मानते हुए अपना खजाना वहां पर दबाव दिया था। एसआई व भूगर्भ वैज्ञानिकों की जांच के मुताबिक किले में पंद्रह फुट नीचे खजाना मिलने की संभावना जताई जा रही है। इसमें दबे सोने की कीमत करीब तीन लाख करोड़ रुपये बताई जा रही है। स्वामी ओम के मुताबिक राजा राव बख्श सिंह सपने में नहीं आए थे बल्कि साक्षात प्रकट हुए थे, तभी उन्होंने सरकार से सोना निकलवाने की बात कही थी। मरा हुआ राजा घोड़े पर घूमता था। ओम स्वामी के अनुसार दिवंगत राजा राव बख्श पाँच साल पहले तक इस इलाके में घोड़े पर सवार होकर घूमा करते थे। वे किले के आसपास घूमा करते थे। उन्हें इस इलाके के कई लोगों ने देखा है। स्वामी के मुताबिक गाँव दौड़िया खेड़ा का बच्चा बच्चा आपको इसके बारे में बताएगा।
गांव के ही एक और बुजुर्ग आदमी सीताराम ने बताया कि जब उनकी उम्र 10 साल की थी तक एक बार सरकार ने यहां खुदाई करवाना चाहा था। इसके लिए करीब एक दर्जन के आसपास मजदूर भी लगाए गए थे। मगर कहते हैं कि जैसे ही मजदूरों ने इस किले में खुदाई आरंभ की उसी समय वहां कई सांपों ने मजदूरों पर हमला बोल दिया था। इसमें दो मजदूर की मौत भी हो गई थी। इसके बाद से वहां खजाने को लेकर कोई खुदाई नहीं की गई। पुरातत्व विभाग की टीम ने 12 अक्टूबर से कैंप लगाकर सफाई का काम शुरू कर दिया है। 18 अक्टूबर से स्वर्ण भंडार की खुदाई का काम शुरू हो गया है। उन्नाव के पूर्वा क्षेत्र के एक ही परिवार के चार लोग राजा के वारिस होने की बात कह रहे हैं। उन्होंने प्रशासन से स्वर्ण भंडार में अपना हक लेने की बात कही है। साथ ही राजा के किले में कुछ जमीन पर अपना घर बनवाने की बात कही है।